घर में Central Air Conditioner लगवाने में कितना आएगा खर्च अलग-अलग AC लगाने की नहीं पड़ती है जरूरत अब आपको अपने घर के अलग-अलग कमरों में अलग-अलग Air Conditioner लगवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आप सिर्फ Central Air Conditioner से ही पूरे घर को ठंडा रख सकते हैं बड़े-बड़े दफ्तरों में आपने Centralized Air Conditioner जरूर देखा होगा जिसमें आपको हर कमरे या कैबिन में Air Conditioner लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है बलकि पूरी बिल्डिंग या पूरे फ्लोर के लिए सिर्फ एक Centralized AC होता है और उसी से पूरे फ्लोर पर या पूरी Centralized Air Conditioner को अपने घर भी लगा सकते हैं अगर आपको लगता है कि इसमें लाखों रुपे का खर चाता है तो आप गरत हैं क्योंकि इसे भी साधारन कीमत में ही अपने घर पर इंस्टॉल करवाया जा सकता है और पूरे खर को सिर्फ एक Central Air Conditioner की मरत से ठंडा रखा जा सकता ह अगर आप भी अपने घर पर हर कमरे में Air Conditioner नहीं लगवाना चाते हैं तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर किस रखम में आप अपने घर में Centralized Air Conditioner इंस्टॉल करवा कर इस्तमाल कर सकते हैं क्या होता है Centralized Air Conditioner एक Air Conditioning System होता है जो एक बड़े एरिया को ठंड करने वाली बात यह है कि इसमें एक Central यूनिट होती है जो कि एक ही स्थान पर फिक्स रहता है और इसमें एक या एक से अधिक Air Conditioner होते हैं इस सिस्टम का इस्तमाल सबसे अधिक बड़े इलाखों जैसे कि होटल ऑफस भवन और महतपून संस्ताओं में किया जा सकता है Centralized Air Cond Conditioner System का उपयोग तेजी से एक बड़े एरिया को ठंडा करने के लिए किया जाता है और इसके लिए बड़ी मशीन की आवशकता होती है जो काफी बिजली की खपत करती है हाला कि आप घर में छोटे Central AC लगवा सकते हैं तो इससे बिजली की खपत कम होती है इतना है Central AC लगव रपे से हो जाती है जो 50,000 तक की जाती है हाला कि आप अपने खर के हर फ्लोर पर अच्छी कासी एर कंडिशनर चाहते हैं तो यह खर्च 2,00,000 तक भी पहुंच सकता है अब यह पूरी तरह से आपके उपयोग पर ही निर्भर करता है